ब्रांडेट सिगरेट की चॉरी करने वाला आरोपी शिगरेट के साथ गिरफितार मुंबई के MSBe े पुलिस ने ब्रांडेट सिगरेट करने वाले एक आरोपी को राजस्थान से गिरफितार किया है जिसके पास से तक्रिबन डेड़ लाखी अलग-अलग कमपनियों के ब्रांडेट सिगरेट बरामत किये गये है आरोपी महेंदर कुमार थाना राम मेघवाल को ब्रांडेट सिगरेट पीने की लग थी जिसके वज़ा से वा दिन में ब्रांडेट सिगरेट बेचने वाले दुकान की रेकी करता और रात में चोरी कर फरार हो जाता MSB पुलिस ने एक पान और सिगरेट बीडी के होलसल वैपारी की यहां चोरी करने वाले आरूपी को राजस्तान से गिरपतार किया है जिसके उपर गुजरात के बलसाड मेरा रोट के नयनगर और मुंबई के कई पुलिस स्टेशनों में मामले दर्ज है पुलिस के अनुसार वा ब्रांडेट सिगरेट ही पीता था जिसके कारण वा चोरी करने लगा पुलिस थाने की जाच आगे चल रही है पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक बोरुली पश्चिम नवा गाउं में रहने वाले राकेश शेटी का पान बेड़ी और सिगरेट की हॉलसेल की दुकान है आठ दिसंबर को उन्होंने में पुलिस पुलिस में सिकायद दर्च कराई कि उनकी दुकान से लाखों रुपे की ब्रांडेट सिगरेट चूरी हो गए है पुलिस ने ततकाल मामला दर्च कर आरोपी के तरह सुरी कर दी पुलिस को सिसी टीवी और अन्य जाच में महेंद्र कुमार में इकवाल नाम का सक्स के बारे में जाने करी पता चली जिसे राजस्तान के पाली जीले से पकड़ा गया पुलिस के अनुसार उस पर गुजरात राजस्तान और मुंबई में भी कई मामले दर्च है वे रिपोर्ट समयनेश्टल मुंबई में राकेश शेटकी करके जो फिर्यादी है उन्होंने आठ डिसेंबर को एक एफार दच किया है कि उनका शिगरेट और पान का जो होलसेल का दुकान है वो दुकान में दुकान ब्रेक करके वहां से देड़ लागती चोरी किये अरोपी का नाम है महिनर कुमार मेगवाल और रहत्या रायस्तान जब है हमने सीची पूटेश देखे तो सीची पूटेश से हमें उसका चेरा क्लियर दिखा और चेरे से और हमें तला कि वह आरोपी रायस्तान का है तो वह आरोपी को एक नशा था एक ब्रैंडेट तो वह चोरी किये और चोरी किये उसमें से भर सारे जो जो बहुत सारे जो बोम्मे में भी बेचे हैं फूर उसकी तैका करके वह पूरा माला हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं झाल झाल